नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। झारखंड सरकार पर एक बार फिर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। जमीन घोटाला और अवैध खनन के आरोपों में सीएम हेमंत सोरेन फंसते दिख रहे हैं। 3 जनवरी को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने महागठबंधन के विधायक दल की बैठक बुलाई है। चर्चा तेज है कि इस बैठक में कल्पना सोरेन के नाम को आगे किया जा सकता है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस संबंध में कानूनी सलाह भी ले रहे हैं। महाधिवक्ता राजीव रंजन से हेमंत सोरेन ने मुलाकात की। वरिष्ठ अधिकारियों की एक बैठक भी हुई, जिसमें सीएम के सचिव विनय चौबे भी शामिल रहे। कयास लगाए जा रहे हैं कि हेमंत सरकार को बचाने के लिए पत्नी कल्पना सोरेन को राजनीति में लाया जाएगा। इस बीच राजभवन में बंद लिफाफे की चर्चा एक बार फिर तेज हो गई है। दूसरी तरफ प्रवर्तन निदेशालय के सात समन के बाद भी सीएम पूछताछ के लिए तैयार नहीं हुए। माना जा रहा है कि ईडी बड़ी कार्रवाई के मूड में है। अगर राजभवन का लिफाफा खुला और हेमंत सोरेन की सदस्यता चली गई तो झारखंड सरकार खतरे में आ जाएगी। इसी तरह अगर ईडी ने हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करने का फैसला लिया तब भी महागठबंधन की सरकार पर संकट छा जाएंगे। माना जा रहा है कि सरकार पर मंडराते दो बड़े खतरों से निपटने के लिए गांडे विधायक ने इस्तीफा दिया। सरफराज अहमद ने इस्तीफा के बाद कहा, यह फैसला महागठबंधन धर्म को ध्यान में रखकर लिया गया है। यह मेरा व्यक्तिगत फैसला है। मेरे अब तक के अनुभव से मुझे खतरा नजर आ रहा था। मैंने झारखंड और गठबंधन की सरकार को ध्यान में रखकर फैसला लिया। इस फैसले से झारखंड भी बचेगा और सरकार भी। अगर भाजपा नए साल में कुछ नया करने वाली थी तो मैंने उनसे पहले कुछ नया कर दिया। मैंने बस ये ध्यान रखा कि एक सेकुलर सरकार को कैसे बचाया जाए। इसे ध्यान में रखते हुए मैंने फैसला लिया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।